नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। आज जो आप देख पा रहे हो ये नोटिफिकेशन ग्रुप सी से रिलेटेड है। बहुत से विद्यार्थियों में ये संशय बनाया हुआ है कि जो अब CET का जो एग्जाम्स होंगे, मेंस के एग्जाम्स होने वाले हैं, उसमें जो आवेदन करेंगे वो कौन से बच्चे कर सकेंगे, या तो वो चार गुना को बुलाने वाले हैं। आयोग ने तो कहा है कि जो जो जितने भी आवेदन होंगे उनके चार गुने बच्चों को ही मेंस में बैठने का मौका मिलेगा। बट जो बच्चे चाहते हैं बच्चे चाहते हैं कि जिन्होंने भी CET पास किया है वो सभी बच्चे मेंस एग्जाम में बैठें। हाँ बहन जो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। जैसा कि आप जानते हो, CET भर्ती के लिए हरियाणा सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। बट अब ये संशय बना हुआ है कि आयोग आयोग तो चाहता है कि जो जितने भी पद निकलेंगे उनके चार गुने बच्चे ही पेपर देंगे, बट जो CET के जो छात्र हैं वो चाहते हैं कि सभी बच्चों को मौका दिया जाए। तो इससे रिलेटेड नोटिफिकेशन आया है। तो इसमें देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, हरियाणा कर्मचारी आयोग के द्वारा इकतीस हजार पाँच सौ उनतीस पदों के लिए वैकेंसी निकली है और इसमें जो इनका शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। जब जो आपके एग्जाम्स होने वाले हैं उनका शेड्यूल जारी कर दिया गया है CET के। तो इन पदों के आवेदन तो CET पास 3.57 लाख अभ्यर्थी कर सकेंगे। तो इन CET एग्जाम्स में CET का जो एग्जाम्स है इतने बच्चों ने पास किया है और लेकिन स्क्रीनिंग टेस्ट का मौका केवल पदों से चार गुना अव्वल अभ्यर्थी को ही मिलेगा। इसका क्या मतलब है कि जो भी अगर पोस्ट निकली, मान लो पट ग्राम सचिव की पोस्ट है ग्यारह सौ, तो इसके लिए इसके लिए आपको फॉर्म तो आप फिल कर सकते हो, बट जो आपका टेस्ट होगा वो टेस्ट केवल ग्यारह सौ इंटू में चार, चौवालीस सौ बच्चों का ही होगा। जो HSSC ये कह रही है कि फॉर्म तो सारे फिल कर सकते हैं, बट जो भी टेस्ट देने का जो मौका मिलेगा वो चार गुना ही छात्रों को मिलेगा। इसका मतलब है अगर ग्यारह सौ पोस्ट हैं तो चौवालीस सौ बच्चे ही उस टेस्ट में को बैठ सकते हैं, उस टेस्ट को दे सकते हैं। तो इसको लेकर छात्रों में बहुत ही रोष है। यहाँ पर दिखाया गया है कि आयोग के इस फैसले से CET अभ्यर्थियों के में रोष है। उनकी मांग है कि टेस्ट में, स्क्रीनिंग टेस्ट में सभी को मौका दिया जाए, नहीं तो वो आंदोलन करेंगे। हालांकि जो अब ये फैसला है ये कोर्ट में चल रहा है और कोर्ट तय करेगा कि या तो चार गुना बच्चों को बुलाया जाएगा या फिर सभी बच्चों को स्क्रीनिंग टेस्ट में बैठने का मौका मिलेगा। अब यहाँ पर जो वैकेंसी ये फिल की जाएंगी तेरह मई से पंद्रह जुलाई के बीच में सभी पदों के लिए टेस्ट होने वाला है और सोलह मार्च से पाँच अप्रैल तक हम इन टेस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो अब देखना ये होगा कि इन बच, इन टेस्टों के लिए चार गुना बच्चे बुलाए जाएंगे या फिर सभी बच्चों को मौका मिलेगा। तो यहाँ पर ये जो केस है, ये केस आपका कोर्ट के कोर्ट में चल रहा है, तो कोर्ट जो फैसला देगा उस वो फैसला मान्य होगा। तो बच्चे तो चाहते हैं भी टेस्ट के बाद जो अव्वल होगा वही नौ, उसे ही नौकरी दी जाए। अभ्यर्थियों की मांग है कि जब वह ग्रुप सी की CET परीक्षा पास कर चुके हैं तो उन्हें भी स्क्रीनिंग टेस्ट से बाहर क्यों किया जा रहा है। टेस्ट के बाद भी जो अव्वल होगा उसे नौकरी दी जाएगी। CET के आधार पर CET को केवल पासिंग टेस्ट के नाम पर ही रखा जाना चाहिए, सभी छात्रों को मौका दिया जाना चाहिए। बट जो HSSC है ये मानने को बिल्कुल तैयार नहीं है। तो देखते हैं क्या फैसला आता है। बाकी अपनी तैयारी जारी रखें, आप चार गुने के चक्कर में ना पड़ें। वो HSSC का काम है, वो अपना काम करेगी। वो चार गुना बुलाती है या फिर सभी बच्चों को टेस्ट में बैठने का मौका देती है, ये HSSC और जो भी हाई कोर्ट तय करेगा ये। तो आपको अपनी पढ़ाई जारी रखनी है। कहीं आप ये समझो मेरे CET में मार्क्स कम हैं और आपका नंबर इन चार गुने बच्चे में नहीं आएगा, तो ये बिल्कुल गलत है। तो आपको अपनी जो स्टडी है वो स्टार्ट करनी है और हो सकता है कि फैसला आए कि सभी बच्चे CET एग्जाम्स में बैठेंगे। तो दोस्तों आज के जो नोटिफिकेशन है यही था। आगे के नोटिफिकेशन के लिए हमें फॉलो करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।